दिल्ली को नया मुख्यमंत्री मिलने वाला है। आतिशी 21 सितंबर को सीएम पद की शपथ लेंगी। अब शपथ ग्रहण समारोह तो शनिवार को होने वाला है, लेकिन उनकी कैबिनेट को लेकर पहले से ही जानकारी सामने आ गई है। इसके ऊपर अरविंद केजरीवाल क्या करने वाले हैं, ये भी सामने आ गया है। कहा जा रहा है कि आतिशी के साथ पाँच मंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। कैबिनेट में शामिल होने वाले संभावित मंत्रियों के नामों पर चर्चा जोरों पर है। इन नामों में गोपाल राय, कैलाश गहलोत, सौरभ भारद्वाज, इमरान हुसैन और मुकेश अहलावत का नाम है। अगर 21 सितंबर को आतिशी सीएम पद की शपथ लेंगी तो अगले ही दिन केजरीवाल भी जनता की अदालत को संबोधित करने वाले हैं। उसे उनकी एक बड़ी रणनीति का हिस्सा माना जा रहा है। वैसे आम आदमी पार्टी की इस नई कैबिनेट में एक नए चेहरे को शामिल किया गया है। उस चेहरे का नाम है मुकेश अहलावत। उन्हें दलित कोटे से कैबिनेट में शामिल करने की बात सामने आई है। उनके जरिए आतिशी सीधे सीधे नॉर्थ ईस्ट दिल्ली को साधना चाहती हैं। पहले तो इस रेस में कोंडली से विधायक कुलदीप कुमार का नाम भी चल रहा था, लेकिन समीकरण के लिहाज से मुकेश अहलावत ने बाजी मार ली। अब समझने वाली बात यह है कि दिल्ली का नॉर्थ ईस्ट इलाका दलित बाहुल्य माना जाता है। विधानसभा की दस सीटें यहाँ से निकलती हैं, जहाँ पर तीन तो दलित समाज के लिए आरक्षित हैं। पिछले विधानसभा चुनाव में दस में से नौ सीटों पर आपने जीत दर्ज की थी, लेकिन लोकसभा चुनाव के लिहाज से उसे झटका लगा। वो दस में से सिर्फ एक सीट पर लीड करती दिखी। इसी वजह से अब दलितों को साधने के लिए अहलावत का कार्ड खेला जा रहा है। इसे आतिशी का बड़ा दाव माना जा रहा है। आतिशी के इस फैसले से लगता है कि वो अपने इस फैसले से केजरीवाल से भी आगे निकल गई हैं। वैसे आतिशी के नए कैबिनेट की खास बात यह है कि यहाँ पर एक नया चेहरा ज़रूर रखा गया है, लेकिन केजरीवाल की कोर टीम के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं हुई है। गोपाल राय, सौरभ भारद्वाज, कैलाश गहलोत, इमरान हुसैन को फिर कैबिनेट में जगह मिली है। ये बताने के लिए काफ़ी है कि टीम नई है, लेकिन चेहरे कई पुराने शामिल किए गए हैं। वैसे ये मायने रखता है क्योंकि आतिशी को पहले ही बता दिया गया कि वो सिर्फ विधानसभा चुनाव तक के लिए मुख्यमंत्री बनाई गई हैं। दिल्ली सरकार की कैबिनेट में मुख्यमंत्री समेत सात सदस्य हैं। नए मुख्यमंत्री और नए सदस्यों का कार्यकाल छोटा होगा क्योंकि मौजूदा विधानसभा का कार्यकाल फरवरी 2025 तक है। कैबिनेट में गोपाल राय, कैलाश गहलोत, सौरभ भारद्वाज और इमरान हुसैन मंत्री पद पर बरकरार रहेंगे। इसके ऊपर आपके तमाम बड़े नेता भी यही कह रहे हैं कि आतिशी को सिर्फ एक भारत की भूमिका निभानी है, उन्हें तो एक अस्थायी सीएम के रूप में दिखाया जा रहा है। पार्टी का संकेत है कि चेहरा अरविंद केजरीवाल ही रहने वाले हैं। सीएम कोई भी बन जाए, चुनाव में केजरीवाल के चेहरे पर ही वोट मांगे जाएंगे। ऐसे में बीजेपी तो आरोप लगा रही है कि दिल्ली में एक डमी सरकार चलने वाली है, जहां पर कहने को सीएम आतिशी रहेंगी, लेकिन रिमोट कंट्रोल केजरीवाल के हाथ में रहेगा। लेकिन जो भी है, आतिशी ने अहलावत कार्ड खेलकर ये साबित कर दिया है कि वो कहीं ना कहीं सीएम बनने के लायक हैं। अगर हम आतिशी की बात करें तो आतिशी तिरतालीस साल की उम्र में सुषमा स्वराज और शीला दीक्षित के नक्शे कदम पर चलते हुए दिल्ली की तीसरी महिला मुख्यमंत्री बनने जा रही हैं। आपकी एक प्रमुख नेता आतिशी ने पूर्व शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया की सलाहकार के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान दिल्ली के सरकारी स्कूलों में शिक्षा को बेहतर बनाने में अहम भूमिका निभाई है। आतिशी वर्तमान में दिल्ली विधानसभा में कालकाजी निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करती हैं और दिल्ली सरकार में सबसे ज्यादा विभाग उन्हीं के पास हैं। वो मार्च 2023 में दिल्ली कैबिनेट में शामिल हुई और अब आगामी विधानसभा चुनावों की तैयारी के लिए आपका नेतृत्व करने के लिए तैयार हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए AAJTak Bharat के साथ।